ओम सिरी गनीश राइनम दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 सितंबर रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने कर छित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके विवसाय में विवरत दी होगी आम अंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथिसाथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्य ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बढ़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियो में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रिया काबू में आ देंगी या दोस्तो साती सात पैसे के लेंदेन में भी आज आपको साफदानी रखना आती आवसक है तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तता तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती है इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्न लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साती सात क्रोद पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियाव शक्ता है अन्य था विवाद की इस्त आप परिवार को जोड कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन्य था इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंदित समस्याओं को भी सुल जाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी कौँकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा खाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवश्कता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ केसी रहने वाली है दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं त दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में घनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती च्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक शत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेन देन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सबी कर रहे हैं आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविश्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साति सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशकता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साति सात आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवशकता पढ़ सकती है दोस्तो साति सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाई क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदिशी निर्वत रहोने के बाद गाए को रोटी पर देसी घी लगा कर गुड के साथ भगवान शूरदेव का इसमनन करते हुए अवस्य देव जह दोस्तो ऐसा करने मात हिए भगवान सूरदेव बहुत जल्द प्रशन होंगे आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुगो फलोग की प्राब्ति होगी और आपके सभी कार्रेव बहुत यासानी से बनती चले जाएंगे दोस्तों आप इस उपाय को वश्च करें आपको वश्च ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान शुरदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैस शुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद